गुड मॉर्निंग बच्चों। कैसे हो सब? अच्छे हो ना? संडे को पूरी मस्ती की, है ना? चलो, अब हम करते हैं अपना इंग्लिश का शुरू, ठीक है? अच्छा मेरे को एक बात बताओ ज़रा, आप सब में से कौन कौन अपने स्कूल को मिस कर रहे हो? आप ये फ़ोटो देख रहे हो ना? ये दोनों बच्चे कहाँ जा रहे हैं? स्कूल। आप में से कौन कौन है जो मिस कर रहा है? सुबह को फटाफट से मम्मा उठा देते हैं, जल्दी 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 नहलाना, स्कूल यूनिफॉर्म डालना, स्कूल में मस्ती करनी, है ना? सब मिस कर रहे हो ना? तो इसी के ऊपर ही हमारी जो है इंग्लिश का लेसन है फ़र्स्ट, ठीक है? सिया गोज टू स्कूल। अच्छा, आप सब सुबह को जैसे स्कूल जाते थे तो क्या क्या करते थे? पहले सबसे पहले आप उठते हो, मम्मा आपको उठाते हैं, है ना? फिर उसके बाद ब्रश करते हैं, नहाते हैं, फिर आप तैयार होते हो, फिर ब्रेकफास्ट करते हो, अपना बैग जो है स्कूल बैग वो पैक करते हो, करते हो ना? पैक वगैरह करके फिर क्या करते हो? फिर स्कूल चले जाते हो। सबको गुड मॉर्निंग विश सुबह उठ के, हाँ वो तो आप भूल ही गए, गुड मॉर्निंग भी तो विश करते हैं सुबह उठ के सबसे पहले। सब जो बच्चे वो जो पैर छूते हैं, लड़के जो होते हैं वो पैर छूते हैं और जो गर्ल्स होती है वो नमस्ते करती हैं, करते हो ना? फिर जब स्कूल के लिए आप निकलते हो तो सबको बाय करके आते हो। यही सब कुछ है आपके इस चैप्टर में, lesson number one, Siya goes to school. ठीक है, हम रीड करें। चलो आप मेरे साथ साथ पहले बुक भी ले लो सब और मेरे साथ साथ रीड करना है सबने, ठीक है बेटा? फर्स्ट ऑफ ऑल जब टी और एच इकट्ठे होते हैं तो वो क्या बनता है? द। द जैसे टी एच ई होगा तो वो बनता है द, और अगर सिर्फ टी एच होगा तो वो बनता है थ, ठीक है? तो ये क्या हुआ? द स अ न, सन, सन ई स इज, र ई स इंग। मेन चीज़ ये एक तो सब ध्यान रखना, जहाँ पे भी I N G, जहाँ पे भी I N G आ जाता है तो उसका साउंड क्या आएगा? इंग। क्या आएगा? इंग। तो क्या बन गया ये? Rise ing, rising. The sun is rising. और राइजिंग का मतलब होता है निकलना। जो सूरज है वो क्या हो रहा है? निकल रहा है। सुबह सुबह को निकलता है ना। नेक्स्ट टी एच ई आपको क्या बताया था, क्या होता है? द. वेरी गुड, आ गया ना आपको भी। द ब ई र ड स, बर्ड्स। इसमें आपका आई का जो साउंड है वो बहुत कम आएगा, मतलब आएगा ही नहीं। बीड्स बर्ड्स ऐसे नहीं बोलना आपने, बर्ड्स क्या होता है ये? बर्ड्स। आर सी एच होता है, क्या होता है सी एच? सी एच को बोलते हैं च। ये कुछ लेटर्स हैं बेटा, जैसे आप ना फोनिक साउंड से करते हो तो उनको प्रोनाउंसिएशन उनकी ऐसी आती है। सी एच कहीं पे भी होगा तो वो च बनता है। च ई र प I N G को आपको क्या बोला था? इंग। तो ये क्या बन गया? चर्पिंग। क्या हो गया? चर्पिंग। चर्पिंग मतलब सुबह सुबह अगर आप उठे हो तो वो चिड़िया करती है ना, चू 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 करती रहती है, चारों तरफ आवाज़ें आती हैं, पंख फड़फड़ाती हैं, तो ये वही है। The birds are chirping. जो बर्ड्स हैं वो ची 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 कर रही है, चर्पिंग कर रही हैं। स ई य आ सिया, ओ प ए न स ओपन्स, ह ई र हर, ये तो स्पेलिंग सबको आते हैं। Eyes, Siya opens her eyes. Siya ने क्या किया? अपनी आंखें खोली। अ, ये मैंने आपको बर्ड्स नेम में भी लिखवाया था ना, स्पैरो। अ स्पैरो is स ई टी टी इंग। और जहाँ पे ये डबल कब आता है? जब किसी एक अक्षर पे ज़्यादा जोर दिया जाता है, जैसे सिटिंग, टिंग आ रहा है ना, किसी भी अक्षर पे ज़्यादा जोर दिया जाए या उसका थोड़ा सा लॉन्ग साउंड आए तो वो चीज़ डबल आती है लिखने में, उसके स्पेलिंग्स में वो डबल हो जाती है। A sparrow is sitting on the, अब जैसे अगर आपको लग रहा है कि कोई वर्ड बड़ा है, आप इकट्ठे नहीं पढ़ पा रहे हो, तो उसको हाफ हाफ ब्रेक करके पढ़ लो। कैसे? पहले ये पढ़ो, व इन विन, और फिर ड ओ य डो, विन डो, window sill. A sparrow is sitting on the window sill. Sparrow कहाँ पे बैठी है? विंडो के ऊपर। विंडो के सिल आपको बताया था ना, इससे पहले हमने किया था एक चैप्टर, विंडो सिल क्या होता है? जो विंडो से आगे थोड़ा सा स्पेस होता है उसको बोलते हैं window sill. Siya is a good girl. Siya एक क्या है? अच्छी लड़की है। आप सब भी हो ना अच्छे बच्चे, ऐसे ही सिया भी जो है वो एक अच्छी लड़की है। श, और जैसे ये च है सी एच, ऐसे ही एस एच, जहाँ कहीं भी एस एच आता है वो बन जाता है श। क्या बन जाता है? श। शी अ ल व एज, आ ल व एज, ऑलवेज। व एक वेक्स अप। अ जो ई का साउंड होता है वो थोड़ा सा छोटा आता है, ई ई ऐसे आएगा, ई अ र ल य, early. She always wake ups early. Early मतलब जल्दी और वेकअप मतलब उठना, तो वो हमेशा ही जल्दी उठ जाती है। आप में से कौन कौन जल्दी उठता है? है कोई बच्चा जो जल्दी उठता है? गुड, अगर कोई जल्दी उठता है तो वो बहुत अच्छी बात है।
She gets up, वो उठी। She W I S H आ गया तो क्या हो गया? She she wishes good morning good morning to her parents parents उसने अपने मम्मी पापा को क्या बोला? Good morning. She puts food and water water for birds अभी मैंने बताया था ना, ई का साउंड नहीं आएगा बोलने में। Birds for birds on the sill. उसने क्या किया? वो उठी, उसने गुड मॉर्निंग विश किया और जो विंडो की सिल थी ना, थोड़ा सा स्पेस था, वहाँ पे बर्ड्स के लिए खाना और पानी रखा। ठीक है, ये अभी आपकी हाफ पोएम है, हाफ और भी है। पहले हम इतने का ही रीडिंग की प्रैक्टिस करेंगे, मैं उसके बाद आपको अगली कराऊंगी। ठीक है बच्चों, इसी को ही ऐसे एक एक वर्ड आपने मिला मिला के रीड करना है। एक बार मैं पूरी पढ़ देती हूँ दोबारा से। The sun is rising, सूरज निकल रहा है। The birds are chirping, birds जो है वो चहक रही हैं। Siya opens her eyes, Siya ने अपनी आंखें खोली। A sparrow is sitting on the window sill, उसकी खिड़की के ऊपर एक स्पैरो बैठी हुई है। Siya is a good girl, Siya एक बहुत अच्छी लड़की है। She always wake up early, वो हमेशा से ही जल्दी उठ जाती है। She gets up, वो उठी। She wishes good morning to her parents, उसने अपने मम्मी पापा को गुड मॉर्निंग विश की। She puts food and water for the birds on the sill, उसने बर्ड्स के लिए खाना और पानी अपनी विंडो में जो थोड़ा सा स्पेस था, सिल थी, वहाँ पे रख दिया। ठीक है बच्चों, आ गया ना समझ? इतना ही रीड करें और अपनी पढ़ने की प्रैक्टिस करें। ठीक है, जब आपके, जब कभी भी आपके स्कूल खुलेंगे आप भी ऐसे ही तैयार होगे ना, तो इसलिए ये सारी लाइन्स अच्छे से रीड करनी है आपने। ठीक है, और कहाँ रीड करनी है? घर रह के रीड करनी है। ओके, अच्छे से करो, पढ़ाई करके अच्छे अच्छे बच्चे बनो और अपना भी ध्यान रखना, बाहर नहीं निकलना है। अब आपको पता चल गया लॉकडाउन तो और बढ़ गया है, तो इसलिए घर पर ही रहो और सुरक्षित रहो। ठीक है, बाय।